हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं arithmetic progression. ठीक है, arithmetic progression हम लोग देखने वाले हैं कि इस चैप्टर, ये चैप्टर थोड़ा नया है क्योंकि टेंथ क्लास में इस चैप्टर को ऐड किया गया है। ठीक है, इससे पहले आप लोगों ने एपी के बारे में कुछ नहीं जाना होगा। इसको शॉर्ट में एपी भी बोलते हैं और हिंदी में इसको बोलते हैं समांतर श्रेणी। ठीक है, तो मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ और इसके अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हैं ना तो आप 5.1 खुद से सॉल्व कर पाएंगे। अगर आप नहीं भी कर पाते हैं तो मैं उस पर आपके लिए वीडियो जरूर अपलोड कर दूंगा। पहले ये वीडियो देख ले, उसके बाद 5.1 बनाए। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले arithmetic प्रोग्रेशंस को हम लोग बोलते हैं शॉर्ट में एपी। ठीक है, एपी इसको शॉर्ट में हम लोग बोलते हैं। ये समझ में आया? फर्स्ट लेटर इसका ए और इसका फर्स्ट लेटर पी, तो बन गया आपका एपी। तो ये समझ में आपको एपी बोलते हैं इसको। एपी होता क्या है पहले हम लोग जानेंगे। एपी होता क्या है, एपी कौन सा नंबर होगा कौन सा नंबर नहीं होगा वो हम लोग जानेंगे। तो देखिए एपी उसको हम लोग बोलेंगे, जैसे मान के चले मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, जैसे टू फोर सिक्स एट, ठीक है, ये एग्जांपल लेता हूँ टू फोर एट सिक्स। तो अब क्वेश्चन ये बन रहा है कि ये एपी है या नहीं है। तो अगर आप ये पता लगा लेंगे कि एपी है या नहीं है तो वहीं पे आपका डेफिनेशन भी इसका क्लियर आउट हो जाएगा। ठीक है, पूरा क्लियर हो जाएगा। देखिए पहले आपको क्या करना है, सबका डिफरेंस निकाल के देखना है, इस दोनों के बीच का डिफरेंस, फिर इस दोनों के बीच का डिफरेंस, फिर इस दोनों के बीच का डिफरेंस। तो देखिए यहाँ पे इसका अगर डिफरेंस निकालेंगे तो कितना आएगा टू, यहाँ पे इसका डिफरेंस कितना आएगा टू, यहाँ पे कितना आएगा टू, सबका डिफरेंस सेम है। ठीक है, तब ये एपी है। ठीक है, ये एपी होगा क्योंकि एपी में अगर आप एक नंबर में जो नंबर इसका गैप आ रहा है, इसका डिफरेंस आ रहा है, अगर आप वो नंबर कहीं भी आप ऐड करेंगे तो आपको एपी मिलता चला जाएगा। अगर मान के चलिए बोलेगा कि इसका और चार पद जो है या फिर और चार चार टर्म जो है आगे का टर्म वो लिखे, ठीक है, तो आप क्या करेंगे इसमें दो जोड़ते जाएंगे, तो आठ में दो जोड़ेंगे तो दस, बारह, चौदह, सोलह, ऐसे करके आप बना सकते हो और आगे। ये समझ में आया? एपी यहीं से आपको क्लियर हो गया कि एपी किसको बोलते हैं, कि जब एक, एक निश्चित संख्या में एक निश्चित संख्या जोड़ा जाता है। ठीक है, यहाँ पे कोई भी संख्या हो सकता है, उसमें एक निश्चित संख्या जोड़ेंगे तब सब में ही निश्चित संख्या जोड़ना होगा। जो यहाँ पे ये नहीं कि यहाँ पे दो जोड़े यहाँ पे तीन जोड़े तो फिर वो एपी नहीं बन पाएगा, क्योंकि इसका कॉमन डिफरेंस है ना, ये जो इसका डिफरेंस है, ठीक है, वो सेम नहीं होगा। अगर ये सेम नहीं होगा तो वो एपी नहीं होगा। ये क्लियर हो गया आप लोगों को। ठीक है, अब देखिए एपी यहाँ पे आपको दो प्रकार का होगा, एक तो फाइनाइट एपी होगा, एक इनफाइनाइट एपी होगा। फाइनाइट कहने का मतलब है निश्चित एपी, ठीक है, फाइनाइट का हिंदी होता है निश्चित और इनफाइनाइट का होता है अनिश्चित। ठीक है, तो ये जो एपी आपका यहाँ पे जो अभी लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये आपका फाइनाइट है, ठीक है, ये निश्चित है। और इनफाइनाइट क्या हो जाएगा, बस यहाँ पे मैं एक कॉमा लगा के यहाँ पे डॉट डॉट लगा दूंगा, तो इस, इसका मतलब हो गया ये इनफाइनाइट है, ठीक है, क्योंकि ये आगे भी चलता चला जा रहा है, समझ में आया। तो फाइनाइट और इनफाइनाइट, इससे आपको कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन मैं ये नॉलेज के लिए बता रहा हूँ कि एक फाइनाइट भी होता है, एक इनफाइनाइट भी होता है, ठीक है। तो चलिए अब ये तो समझ में आ गया, ये तो आपको समझ में आ गया। एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, ये जो फर्स्ट टर्म होता है ना, यहाँ पे फर्स्ट टर्म, इसका एक एक पद को, ठीक है, मतलब एक एक जो यहाँ पे नंबर है उसको हम लोग एपी में टर्म बोलते हैं और हिंदी में इसको पद बोलते हैं, ठीक है, आप दोनों जान सकते हैं। इस सबको टर्म बोलेंगे, first term, second term, third term, fourth term, ऐसे करके, ठीक है, फर्स्ट पद, सेकंड पद, ऐसे करके, ठीक है। और ये जो पहला नंबर जो होता है ना एपी का, कोई भी पहला नंबर होगा उसको हम लोग ए बोलते हैं, ठीक है। ए को हम लोग ए, इसको शॉर्ट में हम लोग डिनोट करते हैं ए से, और ये होता है आपका फर्स्ट टर्म, ठीक है, क्या होता है फर्स्ट टर्म, ये समझ में आया, फर्स्ट टर्म किसको बोलते हैं, ए, ये समझ में आया। जैसे अगर आपको कोई मान के चले कोई रैंडम एपी ले लेता हूँ, चार आठ बारह, ठीक है, तो यहाँ पे कॉमन डिफरेंस चार चार का है सब में, ठीक है, सोलह एक और ले लेता हूँ, सोलह। आप देखिए इसमें पूछ लेगा कि ए क्या होगा, इसमें ए क्या है, या फिर बोल देगा फर्स्ट टर्म इसका क्या होगा, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, फर्स्ट टर्म क्या होगा, तो मैंने आपको बता ही दिया ये होगा जो फर्स्ट में है, समझ में आया। तो इसको हम लोग फर्स्ट टर्म बोलते हैं। आप देखिए इसके बीच का जो डिफरेंस होता है ना उसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, कॉमन डिफरेंस। क्या बोलते हैं, कॉमन डिफरेंस, इसको हम लोग बोलते हैं कॉमन डिफरेंस, और इसको हम लोग डिनोट करते हैं डी से, ठीक है, क्या बोलते हैं कॉमन डिफरेंस, और इसको डिनोट करते हैं डी से, ठीक है। तो अगर कभी हम लोगों को डी निकालना होगा ना, कभी भी हम लोग अगर डी निकालेंगे तो क्या करेंगे, ये जो सेकंड टर्म है उसमें से फर्स्ट टर्म को माइनस करेंगे, ठीक है, ये नहीं कि फर्स्ट टर्म वाले में से सेकंड टर्म, उल्टा नहीं करना है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, एट में से फोर माइनस करेंगे तो कितना आएगा हम लोगों का डिफरेंस, फोर, यानी इसका कॉमन डिफरेंस कितना है, फोर, सब में फोर होगा। जैसे अगर हमको यहाँ पे निकालना होगा कॉमन डिफरेंस तो ट्वेल्व में से एट माइनस करेंगे, यहाँ पे सिक्सटीन में से ट्वेल्व माइनस करेंगे, तो इसका फॉर्मूला बन गया डी का, डी निकालने का फॉर्मूला है। जैसे आप यहाँ पे अगर कॉमन डिफरेंस निकाल रहे हैं तो अगर आप इसको ए वन मानते हैं, इसको ए टू मानते हैं, इसको ए थ्री और इसको ए फोर, तो फर्स्ट वाले में अगर आप निकालेंगे कॉमन डिफरेंस तो क्या करेंगे, ए टू में से ए वन घटाएंगे, आया समझ में, ए टू में से ए वन घटाएंगे, ये आपका एक फॉर्मूला बन गया।
सेकेंड वाले में से फर्स्ट वाले को घटाएंगे। इस बात को आप ध्यान में रखेंगे, ये नहीं आप उल्टा नहीं कर देंगे कि फोर में से एट माइनस करेंगे, ठीक है, ये गलती आपको नहीं करना है। समझ में आया कॉमन डिफरेंस किसको बोलते हैं, ये समझ में आया? तो आपका जो फर्स्ट चैप्टर है इसी से रिलेटेड है, ठीक है ना। फर्स्ट चैप्टर आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, उसमें आपको ज़्यादा कुछ है नहीं। ज़्यादातर आपको क्वेश्चन में पूछेगा कि वो इसका फर्स्ट टर्म निकाले, ठीक है, फर्स्ट टर्म निकाले, फिर अगला क्वेश्चन बनेगा कि कॉमन डिफरेंस निकाले यानी डी निकाले, तो मैंने बता ही दिया कि सेकंड वाले में से फर्स्ट वाले को माइनस करना है, ठीक है, समझ में आ गया। ये भी डी भी आप निकाल लेंगे आसानी से। और एक क्वेश्चन और बनता है, जैसे यहाँ पे आपको दे देगा कुछ भी रैंडम नंबर, मान के चलिए मैं यहाँ पे एक रैंडम नंबर ले लेता हूँ सिक्स एट, ठीक है, ये रैंडम नंबर मैंने ले लिया, ठीक है। अब बोलेगा कि आप बताइए कि ये एपी होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो आप लोग कैसे चेक करेंगे कि ये एपी है या नहीं, तो आप लोगों को सबका डी निकाल कर चेक करना पड़ेगा, इस दोनों के बीच का डिफरेंस, इस दोनों का, इस दोनों का और इस दोनों का, ठीक है। अगर सब बराबर आ रहा है तो वो एपी होगा, अगर नहीं आ रहा है तो नहीं होगा। मैं करके दिखाता हूँ। तो पहला जो हम लोग डी निकालेंगे तो इसको डी वन मान लेते हैं, ठीक है। पहला डी निकाल रहे हैं सर डी वन मान लेते हैं, क्योंकि हम लोग को और भी निकालना है, अगर एक ही निकालना होता तो सिर्फ डी ही मानते। तो D one is equal to क्या हो जाएगा, A two minus A one. A two कौन हो जाएगा यहाँ पे, ये वाला सेकंड वाला, फर्स्ट वाला ए वन, सेकंड वाला A two, A three, A four, A five, A six, A seven, eight, nine, जितना करना आप कर सकते हैं, ठीक है। तो डी वन आप निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, ए टू यानी थ्री माइनस टू, तो कितना आया डिफरेंस, वन आया। अब डी टू निकालते हैं, डी टू निकालूंगा तो क्या करूंगा, ए थ्री में से ए टू घटाऊंगा, A three minus A two क्या हो जाएगा, फाइव माइनस टू कितना हो जाएगा यहाँ पे, थ्री आएगा। तो देखिए अब आपको आगे चेक करने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहीं पे आपका D one is equal to sorry is not equal to D two है, तो आपको आगे चेक करने का कोई ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। आप टाइम वेस्ट ना करें एग्जाम में। अगर यहाँ पे आपको नहीं मिल रहा है, जब डी वन ही इक्वल नहीं है डी टू के, तब आगे आपको कुछ चेक करना ही नहीं है। यहीं पे आप लिख देंगे कि hence it is not A P, ये ए पी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो इसका कॉमन डिफरेंस है वो सेम नहीं है, ठीक है। अगर यहाँ पे कॉमन डिफरेंस सेम ही आता, यहाँ पे वन ही आता, ठीक है, तब हम आगे और चेक करते, फिर वहाँ पे भी वन आता तो फिर और आगे चेक करते, ठीक है। जहाँ तक नंबर लिखा होता वहीं तक चेक करते, ये नहीं कि क्वेश्चन में एट ही तक दिया हुआ है और आप अपने मन से भी लेते चले जाना है। आपको अपने मन से कुछ नहीं लेना है, जहाँ तक बुक में लिखा रहेगा वहीं तक को आपको निकालना है। तो आपको वहाँ पे फाइनाइट भी दे सकता है और इनफाइनाइट भी दे सकता है। तो ये तो इनफाइनाइट वाला हो गया। अब देखिए जैसे फाइनाइट में ले लेता हूँ फोर, टू, फोर, सिक्स, एट, तो ये देख के भी आपको लग रहा है कि यहाँ पे टू का डिफरेंस है सब में, ये ए पी तो होगा ही होगा, ठीक है। तो आपको ये नहीं यहाँ पे डायरेक्ट लिख देना कि ये ए पी है, आपको वहाँ पे प्रूफ करके दिखाना होगा। यानी आप पहले डी वन निकालेंगे तो क्या करेंगे, A two minus A one करेंगे, यानी फोर माइनस टू करेंगे, टू आया डिफरेंस। फिर डी टू निकालेंगे, फिर A three minus A two करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्स माइनस फोर, फिर भी टू आया। फिर डी थ्री निकालेंगे, फिर क्या हो जाएगा, A four minus A three, ठीक है। तो फिर आप क्या घटाएंगे, एट में से सिक्स, तो कितना आएगा टू। तो देखिए सब में टू आया, यहाँ पे भी टू, यहाँ पे भी टू, यहाँ पे टू। तो यहाँ पे बुक में इतना ही दिया होता है तो आपको इतना ही लेना है, ये नहीं कि आप आगे भी टेन इलेवन लिख ले तो वो आपका लॉस है अगर आप लिखते हैं तो, ठीक है, आपका टाइम ही वेस्ट होगा वहाँ पे। तो आपको आगे कुछ नहीं लिखना, जितना बुक में दिया होगा उतना ही आपको करना है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि D one is equal to D two, D two is equal to D three, इसलिए ये ए पी होगा, क्योंकि इसका कॉमन डिफरेंस जो है वो बिल्कुल सेम है सब जगह। तो यही पहला जो आपका एक्सरसाइज है फाइव पॉइंट वन, ठीक है, क्लास टेन का, तो वो आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो आप, मैं आप लोगों को एक टास्क दे रहा हूँ कि एनसीईआरटी का एक्सरसाइज, ठीक है, फाइव पॉइंट वन आप सॉल्व करें खुद से। जहाँ पे आपको दिक्कत होता है आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके लिए वीडियो अपलोड जरूर करूंगा। वैसे मैं जरूर से जरूर फाइव पॉइंट वन पे आपके लिए वीडियो जरूर लाऊंगा, तो घबराने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप प्रैक्टिस जरूर करें क्योंकि मैंने आपको पूरा कॉन्सेप्ट बता दिया है फाइव पॉइंट वन का, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।